हेलो साथियों कैसे हैं आप सभी मैं विनतिवारी एक बार फिर आपके अपने परिवार एक्जामपुर में हर्दिक स्वागत करता हूँ हम हैं एक्जामपुर का लम से क्रांती साथियों आप सभी को वेरी गुड आफ्टरनून आप सभी साथी जल्दी से जुड़ जाएए पिर हम लोग आज का जो हमारा सेशन हम लोग उसे स्टार्ट करेंगे जी सभी साथी जल्दी से जुड़ेंगे और सेशन को जितना जादा शेयर कर सकते हैं सभी लोग जल्दी शेयर कर देंगे और जुड जाएंगे यहाँ पर पिर हम लोग आज का जो हमारा सेशन है हम उस से स्टार्ट करेंगे जी सभी लोग जल्दी से जुड़ जाईए और सेशन को आप जितना ज्यादा शेयर कर सकते हैं हाँ जी फटा फट जुड़ जाईए शेयर कर दीजिए सभी लोग सेशन को जी सबी लोग जुड़ेंगे जी अभी आप लोग के कमेंट्स मेरे पास अब आना शुरू हो गए ठीक है बेटा चली कमेंट पढ़ते पढ़ते अच्छा जी गूड आफ्टरून बेटा समिर कुमार जी रज़त आरके सेलेंद टीशा शुकला अच्छा कॉपी पेस्ट के पवाड़ी हो रही है चली अच्छी बात है सभी लोग हरियों सिंग और बाकी सारे लोग आ जाईए सेशन को शेयर कर देजिए इतना ज़्याद आप शेयर कर सकते हैं एक बारी हाँ बिलकुल कि एक सेकिन दे दो तो यहां भी क्लास हो जाएगी ओपन चली आप लोग की कमेंट्स भी में ने पास आगए ने क्लास में आग मतलगा ना सरा ठीक है ना क्लास में आग लगा तो बड़ बड़ हो जाएगा चली पहला पूस्चिन आज की प्रैक्टिस सेशन का पहला कोस्चिन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है सभी लोग इसको सॉल करके बताएं कि क्या आज सराएगा जी बेटा बेटा इंस्टा फील वाला बेटा इस क्लास की टाइमिंग फिक्स है देखो मेरी क्लास की टाइमिंग सुन लो जो मेरी यूटूब की क्लासेज होती है संंटर पर होती विटा आज लाइट नहीं थी यहाँ पर लखनों में शेंटर पर लाइट चली गई थी जिसकी वज़ास आपकी बारा बज़े वाली ज्लास थी यहाँ पाई त्यैकर छांछ है कि यहाँ पर दिख्ये यहाँ आद्ञहेत के लाइट यहाँ सुनिए गई होती है जो आपकी कहा होती है SSC exams by exam कूथ है SSC exams by exam कूथ है ठाइक class two pm पर होती है यह होती है आपकी example पर खीक है। उसके आदो हूती है nine pm पर class यह class होती है Conos. यह थी सी exam बाई-evaluation कूथ है यह three classes होती है आपकी किसमें? यας हाँ हां राना सिंग जी सौरी बेटा तो इस तरीके से ये तीन जो हां राधे-बेटा रवीया दो जी यह तीन जो है आपके टापिक वाइस ट्वेल पीम वाली है त्वेल पीम वाली जो क्लास है वो कैसी है कई सी बेटा टॉपीक वाइस है बागी जितनी भी क्लासेस है हां जी जितनी क्लासेस है दो बजी वाली और 9 बजा ली पैक्टेस सेशन से हमारे सबीलोग यह पार पहले अच्छा एक question टीशा पूछ रही है इसको देखते हैं हम लोग टीशा ने पूछा है कि century का first और last day कैसे निकालते हैं क्या आप लोग बता सकते हैं महलने वालों चलो आप लोग से भी एक question पूछ लिया मैंने चलो इस question का answer ही दे देते हैं century का first or last day कैसे निकलता है कि first or last day कैसे निकलता है century का first or last day कैसे निकलता है बताएंगे सभी लोग कोई comment करके बता सकता है जी good afternoon जी डी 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 चलो उसका देखते हैं बेटा गहलोत जी संजय सभी लोग शेयर कर देख बार जल्दी से आरके serious life महारथी बैच में क्या पुलकिसर की class हो नहीं थी ने सायद वो हो रही थी हो रही है उनकी कि नहीं यह मुझे और बता दो आरके serious life आप मुझे यह कमेंट कर बता दो क्या उसमें पुलकिसर की class हो रही है या नहीं आज आ बेटा दिव्यतिवारी हाँ बिलकुल हाँ प्रेज द लॉर्ड जी ओके चलो बट कोई वात नहीं कोई वात नहीं देविंदर जी हाँ सर हमको भी ओहो कैलेंडर नहीं आता आप लोग कैसे निकालते बहुत असान है किसी भी शताब्दी का first or last day निकालने का जो तरीका है आप उसे समझेए तो जो first or last day निकालने का तरीका है वो यह है जहां सुनिएगा अच्छा किसी को नहीं आता मैं ही बता हूँ हाँ बेटा बिल्कुल बिल्कुल इधर देखो अगर हमें किसी सेंचुरी का first or last day निकालना है तो हमें सेंचुरी के और डेस पता हूँ अगर हमें शताब्दी यानि सेंचुरी के और डेस पता हैं सेंचुरी के और डेस क्या होते हैं 100 के लिए होता है पांच 200 के लिए होता है आपका 300 के लिए होता है आपका एक और 400 के लिए होता है आपका जीरू तिरपंदस तिरपंदस यह आपका क्या है odd days है किसके century के century यानि शताबदी यह हमारे century odd days है यह हमारे क्या है century के odd days है हम इस हिसाब से यहाँ पर क्या करते है answer करते है clear हो गया अब देखो कैसे निकालते हैं किसी सेंचुरी कहां बिल्कुल सही पूजा गोयल ने सही बताया तीशा तुमने भी सही बताया तिरपंदस चार सो से मल्टिप्लाई करते हैं सूरज चार सो से मल्टिप्लाई ने पहला और आखरी दिन अगर हमें शताब्दी का निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा? हमें और डेस पता होने चाहिए सबसे पहले शताब दी के अगर हमें शताब दी के और डेस पता हो गए तो हम बड़े आराम से अंसर निकाल ले जाएंगे कोई भी समस्या नहीं आएगे तिरपंदस निकला अब समझो अब यहां पर क्या होगा समझेगा तो देखो सौ वर्सों का पहला और आखरी दिन परस्ट लास्ट दो सो वर्सों का पहला और आखरी दिन परस्ट लास्ट तीन सो वर्सों का पहला और आखरी दिन परस्ट लास्ट एंड चार सो वर्सों का पहला और आखरी दिन परस्ट लास्ट एंड चार सो वर्सों का पहला हमें अलग अलग शिताब्दी के हमें पहले और आखरे दिन निकालने हैं अच्छा डॉली ऐसे कौन देखता है ऐसे कौन देखता है गलत बात चले देखते हैं यहां तक की बात क्लियर है अब देखो किसी भी सेंचुरी की जब हम बात करने जाते हैं अभी अभी हमने 53,10 निकाला था यह सौकर लिए हो गया यह 200 के लिए हो गया यह 300 के लिए हो गया और चले ध्यान से देखेगा इस question का answer देखेगा तो इससे हमें हर का last वाला मिल जाएगा हमें सब का last वाला मिलेगा देखो ये हो गया 5, ये हो गया 3, ये हो गया 2 और ये हो गया 1 यानि इस तरीके से हम response बनाएंगे अब एक बात बताईए आप लोगों को याद होगा शायद जीरो था क्या, वन क्या था, तू क्या था, पी, हाँ, पूर, पाइव, चलो फूर के बाद, पाइव और सिक्स, पाइव और सिक्स, फाइव क्या हो गया, और सिक्स क्या हो गया, ये, दिख गया आप लोग को, जी, इस तरीके से हम लोग लेकर चलते हैं अच्छा जी अच्छा अच्छा तो अभी पीडियेफ नहीं डेली थे, क्या टीक्षा विटा, चलो मैं डलवा दोगा आज ठीक है, खाली ये डाउट है, वो उसे क्लिया कर रहे हैं तो देखो इस से आपको मिला पांच के लिए मतलब सुकरवार उसका फुकरवार, उसके बाद तीन के लिए की तुकरवार, उसके बाद देखो दुक के लिए कौन है तिरपन 10 है ये वन और ये जीरो है, वन के लिए मंडे खेकले नहीं िखिळ। यानि हर सताब्धी का आखरी दिन अच्छा डॉली उन्हें योगा हुआ कर लिया अनलों विलों अब देखो एक बात बताओं सब्सक्राइब सब्सक्राइब जन्वरी चल रहा है अब जन्वरी अगर चल रहा है जन्वरी मानलो सोमवार को सुरू हुआ तो और खतम हुआ सनिवार को जन्वरी मानलो सब्सक्राइब जैसे भी चला था फर्वरी पर्वरी मानलो जन्वरी को सुरू हुआ मंड़े को सुरू हुआ था कर में लूद्र को भात चौक्त भाट और ट्यूजह मतल required का पहला दिन मंडर ठांट गerkt इंस अब फर्वरी मंगलवार को कि और ओर है्म मंछ नोग कर द्हूर होगा इसलों कप सरूल यह बुदोफ और वर को शुरू होगा हैं। सेम इसी तरीके से अगर सौ वर्स, अगर सौ वर्सों की जो शताब्दी है, अगर वो सुकरवार को सौ खतम हो रहा है, तो दो सो कब सुरू होगा, सनिवार को सुरू होगा, इस बात की ग्यारेंटी है, ऐसे ही अगर दो सो वर्स, अगर गुद्वार को खतम हो रहा है, तो ती कि बात मुझे लगता है सबको समझ में आ गई होगी है हाँ होगी होगी सारी फाइव वाली क्लास होगी कोश्चन बेटा यह है कि श्रताब्दी का पहला और आखरी दिन कैसे निकालते हैं अब लास्ट देख लो जब यह रविवार को चार सो खतम होगा तो पांसो जब आएगा विए लो कैसे इसको समझना इसको मैं समझा रहा हूं देखो जैसे मानलो रविवार है ज्यान समझना अगर चार सो खतम हो रहा है कब रविवार को तो इसके चार सो बात क्या आएगा पांसो जब यह रविवार खतम होगा तो यह किस पर सुरू होगा सो मौर पे आई वा समझ में, समझ गें तो ये इस तरीके से 500 का मतलब होता क्या है 400 प्लस 100 500 का मतलब क्या होता है 400 प्लस 100 और 100 का answer जो है वो यह रहा तो इस तरीके से अगर century का प्रशन आता है तो आप आराम से कर सकते हैं जो पूछना था जो बताना था मैंने पूछ बता दिया चलो इस पर आओ कि एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नो दस क्यारा बारा तेरा चौदा पंदर सोरह सतरा ठारा इतने हो गए अठारा कि हाँ बेटा बल भी ले सकते हैं बिलकुल अठारा अब अठारा का मतलब क्या हुआ या तो छे छे के तीन पे या तो तीन तीन के छे पे या तो छे छे के तीन पे या तो तीन तीन के छे पे जल्दी ने शेयर कर दिये सभी साथी सभी साथी एक बार ही शेयर कर देंगे जल्दी से जितने लोगों ने अभी तक शेयर ना किया एक बार शेयर जरू कर देंगे जल्दी से एक बार शेयर कर देंगे आप सभी साथी फिर हम लोग बहतरीन तरीके से आगे बढ़ेंगे फिर हम लोग क्या करेंगे वेहतरीन तरीके से आगे बढ़ जाया करेंगे जी दिलकु से चलो अब सही है ठीक है जी तेंद्र आज से पीडियेफ मिलने लगेगी एप वाली भी चलो देखो अब इसे देखिए अब अगर मानलों बड़ा वाला पेर बनाएच्छे कि तीन एक दो तीन चार पांच है एक दो तीन चार पांच है एक दो तीन चार पांच है यह हो गया अब अगर गौड से देखो यहां पर तो क्या दिख रहा है अच्छा क्या है ऐसा नहीं दिख्रा इधर देखो अगर हम पेर ना भी करें डब्लू एक्स वाई डब्लू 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 डब्ल एक हम दो बार रखते हैं तो यह ओप्शन है अब क्या से बन रहा है आगे फिर फिर यहां पर तीन और संगल थे इस में डबल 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 आये इसमें तीन तीन आये यानि यहां पॉपर उस तरीके से चीजए नहीं बन पाएं यह जो शरीज चलिए ते हो डबलु ख्वाइड MALE ??? ने रहा है अगला कोशिए सीडली चलते हां किँके युम इतना स्रूर चलते नहीं है हा किश्ण कुमार आप बहुत दिन बात लेने ही आया होगे अधरवाइस कभ्स कास छल कि अ Sm चलिए पस्ट का दिए चलो बोला देखो M के बाद N, M के बाद N, N के बाद O के बाद P, P के बाद Q आए ये काड दो, अब देखो H के बाद G, 8 से 7, 1-1 किया, 1-1 किया, 1-1 किया,' क्योंकि बाद D, इसमें भी नहीं इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं है, एंसर हो जाएगा C उप्शन, चलो, अगरे कोस्ट ये, नहीं स्क्रीन पर यह रहा है YWS फिख खाली फिर यू को वाई हो गया डबलु हो गया एश हो गया है 25 से 23 कि दो गटाया चाल गटाया 6 गटाया 8 जटाया दो गटाएंगे तो यह आ गया पच्छी से 23 तेईस से 4 गटाया 19 26 गटाया 19 में 6 गटाएंगे कितना हो जाएगा 13 6 19 में लेकिन क्या यहां पर 19 वाली कोई बात है कि देखो ना 19 में से अगर हम 6 गटा दें 13 आ जाएगा 13 पर क्या आता है कि यानि अपर में आप्शन बें कि आने आदक शेलों अब एम एम तो यहां है नहीं कहीं पर कि एम तो यहां पर है यह नहीं पताई जल्दी से के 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 डॉली पांडे जेट कह रहे हैं सबने चेंज कर रखिए जी के कर दो यहां है यहां है कि अहाई झालो देको नहतना है यहां तक कोई समझ से किसी को के और कुछ लोग जट कहें कुछ लोग किया कहना है कुछ लोग क्या कहना है जट कहें आ गया समझ में के निहा दक्स बेटा मैं क्या बता हूं इसमें मैं क्या यह बता हूं चलो देखो सुड़ो आप यहां क्यों और तेरों बेटा चलो देखो द्यान से अगर हम इसी को देखें दो चार हो गया अब दो चार इसे तो काम बना नहीं है हां दो का क्यूब एक का स्क्वाइर दो का स्क्वाइर ठीक है पिर अगर हम दो का क्यूब करें तो कितना होता है उन्नीस और आठ कितना होता है कि दिनेश कह रहें मुझे भी नि समझना है हां अंशिका या दो जी बेटा मैं तेज करता दूं कोई दिकत थोड़ी नहीं उसमें चलो देखो देखो सीधी सी बात है जैसी यह वाई है यह डबलू है यह एस है यह यू है दो का स्कॉाइर माइनस किया अगर हम उन्नीस में से आठ निकाल देंगे जी आगया अंसर इसका आइगा कैसे समझो नहीं समझ में आओ कई लोग दर देखो वाई से डब्लू जाने का मतलब दो घटाया चार घटाया पिर चार से कितना हो जाएगा आठ घटेगा तो इनीस से जार जाएगा ग्यारा पिर ग्यारे में से कितना सोला जुड़ेगा कि भी मालoot के ये से घट रहा हैं थे भी घटेगा कि इथ में आजा जाएगा आपका इंप कि ही हां थी जा संदो चारुल हम धीजाएग दो चार्र्श्य आधे两 32 248 16 32 248 16 32 चलिए और अगला कोश्च्छन है बावन है चपन है पैंसट है और एक्यासी है और एक सो छे शब्पन बावंच चपन दो जोड़ा 56 से 65 किता जोड़ा चार जब्द से पांच गर्नौ जोड़ दिया 65 से 81 किता जोड़ दिया 65 सटर सटर और 15 16 जोड़ दिया अगला किता है अग्यासी से रचे चिक है दो है स्कॉयर किँद से undar? है do का स्टर अभू स्कॉयर ॠाय, तीं का स्कॉयर, चार का स्कॉयर, ואgtp यहां प्रड़ड यहां पे डींशरत 2 होगा, 9 होगा, 16 होगया तो यह कित्ना उबभा 25 हब स्टर तब पच्छीस है क्या सी, पच्चीस और यहां पे 5 स्कॉयर जोड़ा down si several एक्तव गजी सोने और जब है कशा कर सक्क्राइब और तो पांच पचण पत्चीस ही हो गया और सब्सक्राइब रठीक है ना पत्चीस के बाद आप क्या आगए का दो गडू गिसफार हुगा चार पांच करद थे छ च शection एकंट चार ने एकसड़ यह ऑप्षिन में यह अब्षन नमबर सी क्या है मैं वी बेटा ओप्षिन नमबर सी क्लिए रहें है लोका स्कॉर तिंक शार का पांच का 6 सब्सक्राइब जल्दी से करो 15 कोश्चन करने कोशिस रहेगी बताइए बेटा क्या एंसर आएगा इसका कि आप आस करा रहे चाहिए जल्दी से बताएंगे सब्सक्राइब आप प्लीज बताओ क्या समस्य होगी विएटा आप अब आवन अचाय इसका एंसर बता रहे है ठीक है ठीक है ड़न यह कि सब्सक्राइब कराऊंगा आप बस मुझे इत्ता बता दो कि आप उलकी से क्लास नहीं ले रहे हैं नहीं ले रहोंगे तो मैं आप लोग की क्लास लेना शुरू कर दूंगा मैराथन टाइप की सटर्डे संडे में दो दिन मैराथन तीन चार्ज गुंटे ग्लासे चलो देखो अनतीस है चवालिज है अनसट है और सो हो जो जोड़ा दो हो गया चार उगया उन्सट से सो का अंतर समझ रहा बतीज जो इसका अंतर यहां कौन सा फरक है दो दो दूनी चार चार दूनी आठ आठ दूनी तो यहाँ पर अगर आठ जोड़ें चोवालीश और एक इतना हो जाएंगा छेदव आट बावन अफिर इसका इतना हो जाएगा शोला बावन और शोला जोड़ोगे तो आनसट हो जाएगा फिर बत्तीस जोड़ा तो सौ हो गया यानि उन्हें ने कुल मिलाकर आगर हम लोग सारे बल्ब जो है वो क्या है बर्ड सारे बल्ब बर्ड सम बर्ड आर बटरफ्लाई सम बर्ड आर बटरफ्लाई है यह हो गया चलिए पहला बोला है आल बटरफ्लाई सारी बटरफ्लाई जो है वो बल्ब है क्या यह दिख रहा है साफ साफ देखो नहीं दिख रहा है गलत हो यानि इसमें कुछ नहीं है कहीं भी कुछ नहीं है बेटा निहां दक्ष जो एप्लिकेशन का बैच है जीडी एंप्टीएस का प्रतिग्या बैच उसमें मैं ही पढ़ा रहा हुआ लेकिन जो यूटूब का वैच है जीडी वाला उसमें फुल के सर पढ़ा रहा है बट जो मेरी बारबजे वाली क्लास है जो यूटूब पे एक्जाम पूर पर चलती है वो टॉपिक वाइस चल लिए आप उसको जोईन करो आदे घंटे क्लास है उसको मैं दीरे घंटे करने क की पूरी कोशिस करूंगा है ठीक है ओके वेटा जी अधर आज़ा यह कुल मिला के दोनों गलत अंसर क्या आता है नाइधर फर्स्ट नौर सेकंड बहुत रौंग बिलकुल सही चलिए अगले कुश्चिन प्याज़ए तो प्रविशान नहीं होते हैं चले बोला है आप से कि हाउमेनी परसंसे मेल से यार एक में आयत कॉर्शंस और अभिनेताओं का अभी नेताओं का ट्रिकवंड गायकों का लिकोंड गायकों का पत्तिनित करता है अब आपसे पूछा है कौन सा संख्या पुरुस गायकों का पत्तिनित करता है पुरुस और गायक पुरुस और गायक देखो कहां मिल रहा है यह रहा मेल यानि पुरुस और सिंगर बोले तो गायक यह रहा है यानि यह ट्रैंगेल और यह कहां मिल रहे हब आप देखो तो पांच नंबर ऐसा देख रहा है उन्होंने यह नहीं बोला है कि अभी नहींता ना। तीन नंबर सैवन पॉइंट फाइव कुछ सैवन बता रहे और सेवन पॉइंट अगर इस तरीके से देखें देखो ध्यान सिधर देखो तीन वालों अच्छा बात बताओ कुछ लोग तीन एंसर कर रहे हैं और कुछ लोग पांच एंसर कर रहे हैं लेकिन मुझे किसी का एंसर जो है आठ दिखा है कुछ लोग का हां इसमें क्या हुआ सुनो अच्छा बात बताओ क्या इन्होंने ऐसा मना के अध्यान से लिए हाव मेनी रिप्रेजेंट्स मेल सिंगर लेकिन एक बात बताओ पूरुस और गायक तो बोल दिया लेकिन क्या उसने ऐसा बोला है आजीतू कुमारी अधीक है हां क्या ऐस बोला है यह यह Mr.rire और विनित और अधिर्बियला हुं हां अब वनीत वर्मा ने सही बोला है देखो नृटा यह तीन वह साह कित रिग्श्षा है कि तीन वह साह है जो गायक है और पुरुस है लेकिन इक बात बताओ ये पांच में भी तो आ रहा है इसका मतलब तीन प्लस पांच करेंगे तो आठ आपका एंसर बन जाएगा उसने ऐसा करता ही नहीं बोला है कि अभिनेता हो नां आपको मना नहीं किया है आगर वो यह Bu कोशिण नंपर एट पर आजए हमें 15 कोशिण करने हैं भी दस कर लेंगे ताइगर अगर पैंत्रा तिग्रिश है तो आपको बकरी के नाम बता रहे हैं इस साइन्टिफिक नेम नहां तक शायद आज आ जाएगा ठीक ना विटा कि अगर कौन सा दिव्या को स्चन पूछों देखो लगता ठाको ने कहा है कौपी प्रेस्टॉलों को बुखार आ जाये अग्वान से ऐसे प्रेक कर रहे हैं सुनो कि अगर का साइन्टिफिक नेम पैंत्रा इंग्रिस है उसी तरीके से बकरी का जो साइन्टिफिक नेम है काप्रा एका ग्रुस्टॉल्स दिक रख ये बाहर टाफ कोस्चिन था सचाहे रहता हुँ ये टाफ कोस्चिन था वेटा राम ट्री। बेटा मैं अन्लख्नों में हूं ठीक है जी चलीए 9 11-5 16 25-25 और 35 नहीं ऐसा नहीं कहता है गलत बात है चलीए अगला उते हैं कि जल्दी से बताएंगे है हाँ बेटा तुदर्शन विश्वास आ रहा है रोकी गनेश कुपेरा है हाँ कि सर हम लोग एससी इट्स कितने बज़े होते मतलम भी समझा बेटा थेंक यू बेटा नेहा दक्ष जी विटमें आपको बड़ी दिन बात देखा है आप कहीं और भी पढ़ रही थी गलत बात चीटिंग खीटिंगर में आप अधस्न हमें लुज यहें नék क्या टॉड़ेंत्स में अगर हम लोग 4 जोरों सोला हो जाएगा उसी तरीके से सोला में हम कितना जोड़ दें सोला चार और पांचा नौ साहिए गलत पत बताना है गलत वाला कौन सा है रॉंग वाला तो यह गलत कहां से हो गया जी ध्यान से देखना सोला धाई हुआ फिर साड़े चार हुआ तब क्या हो जाएगा साड़े सात हो जाएगा तो सोला और सात कितना होता है तेज़दसमुलों पांच पिर तेज़दसमुलों पांच में अगर अनों कितना जोड़ें देखो धाई से ध्यान समझेगा धाई से साड़े चार साड़े चार से साड़े साथ धाई से साड़े चार को मतलब कितना जोड़ा दो यहां कितना जोड़ा तीन अब कितना जोड़ेंगे चार जब चार जोड़ेंगे तो साथ चार एक ग्यारा एक ग्यारा दसमनों पांच आएगा तो पांच-पांच-जीरो फिर एक हासिल लग या तीन एक चार और एक पांच हो जाएगा और दो रितिंग पैंटीस आजाए कि यह सही है कौन सा गलत है पचीज दस्मलों पांच गलत है इसकी जगह क्या आना चाहिए था थेज़ दस्मलों पांच आना चाहिए था पीदा सुन तुन कोश्चन दो वोलो यह मैंने तरीका बताया क्या हुआ यह यह मैंने पूरा फ्लो बता दिया कि के अ कि अधिव्या तिवारी बेटा कोश्चन तो पूछो तुम तुम बस यही कह रहे हुए कि कोश्चन नहीं बताया कोश्चन नहीं बताया तुछ तब तो अनू पांडे विटा हाँ नहीं नहीं आपको अगर आपको बेड़ वाले करनी तो बार वजया लेक्लास करो कि हां कर लेते हैं बेटा कि छलो इसको देखो कि इसको ऐसे पलटों यसा बनेगा यह काला वाला पोर्शन इधर आजाएं और यहां पर यह लाइन वाला प्रेशंड आटायोंे इसमें देख रहा है इसमें और इसमें नहीं ना इसको भी रायन दो तुम लोग चलो इसको कॉस्चन पर बताओ बताई जल्दी से क्या एंसर आएगा हाँ दिव्या तिवारी तुम्हारा कॉस्चन नहीं आया हाँ कि आप वन आर की कर देता हूं देविंदर मदोरिया क्या हो गया उटा अमर जीत पीटा जीडी लाइव आने का जो मेरा टाइमिंग है वेल पीम एससी एक्जांस पे टू पीम एक्जाम पूर पे और नाइन पीम एससी पे नाइन पीम एससी एक्जांस पे लिए ना अच्छा रूपी कोई बात नहीं है अच्छा मर्डर होगा कोई बाती तुम लोग को पुलिस पकड़ के ले जाएगी जलो देखो यहां पर क्या और ध्यान समझेगा सबी लोग वोला है और फ्लोर और फ्लैट और फ्लोर आर फ्लैट some flat are building, कुछ flat building है all apartment are plot and no building is plot, कोई building plot नहीं है no building is plot and all apartment is plot, सारे apartment क्या है plot सारे apartment क्या है आपके plot सारे apartment क्या है plot ठीक है, सम plot are flat, कुछ plot क्या flat है plot or flat के कोई relation दिख रहा है, कत्ता ही नहीं दिख रहा है some apartment are building, कुछ apartment building है कुछ apartment building है, इसका भी कोई relation दिख रहा है दोनों के दोनों गवर रहा था, तीसरा है some building are floor, कुछ building floor है, यस यह flat floor है नहीं, यहाँ भी देखो, यह floor है, यह flat है यह floor है, floor और यह flat building of flat यह भी नहीं है, यानि none is true option number D हो जाएगा, none is true बेटा अभी शादिक करी कहा है बेटा आप B8 के लिए ना आप 12 बज़ ली class करना शुरो करो 12 PM वाली class, SSC exams by example पर आप लोग करना शुरो करो ठीक है, SSC exams by example जल्दी से अगला question आपकी screen पर कलो फिर class बंद भी होनी है क्या हो गया बेटा महारत ही बेच क्लास क्यों नहीं ले रहा है आप से बेटा जानू का जान कानपुरिया चलो अभी इसका अब इससे बात क्लियर होगी कि फुल किसे class नहीं ले रहे हैं आपकी चलो मैं class लेना शुरू करता हूं फिर उस पे उसका भी टाइम बनाते हैं कोई जी कि चलो सका अशुरता हूं कि के से एन एन से क्यू फिर अगला ग्यारा से चौदा तीन बढ़ाया चौदा से सत्रह तीन बढ़ाया सत्रह से तीन बढ़ाएंगे बीस टी कि अब वी से विपाईच से कितना गया बाईच वाईच अफिस फांविश चेज़ोड़ा आप शैंड आफ च्वादर च्वदक अब अगर ध्यां से कोशिस करो तो जिए लिखाया फिर छॉदा ग्यारे है चौदा इससर निसर आजाएगा आपका एवर पीट्वेंटी एव्या from the each of those words. Identify the word in which there is an addition of letter while compare with the original word. ऐसा क्या जोड़ दिया जाए कि एक मेनिंगफुल सब्द बन जाए आपको बताना, जल्दी से बताएए सब्दी लोग जी अच्छा बोला है नीचे चा सब्दिया अच्छो को अलग अलग करम में रखकर हर एक सब्द से एक नया सब्द बनाया सकता है उस सब्द की पहचान कीजिए जिस से जिसमें वासी सब्द की तुल्ना में एक अन्य अक्छा जुड़ा गया है यह देखो रेब लोगा? जी हाँ बेटा में लखनों में हूँ हाँ ठीक है बेटा रवी आ जो बस दो में टुक जो किदा सुनों रेब क्यों देखो सीधी सी बात है करें यहां पर देखने कोशिश करें पी इए आर और इसमें एक अच्छा जोड़ दिया गया पी इए आर हाँ चलो यह रहा आपका लास्ट कोश्शन है यह एच डवलू है तो फिर आज के लिए इत्ता है रखते हैं कल से चीजों को और समय से करेंगे जो थोड़ा बहुत आज लेट हुआ है कल चीजों को अच्छिस कर देंगे ठीक है जल्दी यहां पर कराते बेटा ठीक है लॉजिकल पार्ट भी कराते हैं हां बेटा रहुल चौरस्या जी प्थन निस्क्रों सबागती चीज़ी तो चलिए फिर आज के लिए इतने रखेंगे उमीद करेंगे आपको सेशन अच्छा लगाओगा वीडियो को लाइक करेगा शेय करेगा और जितने भी नोग यूपी साई की तयारी करना चाहते हैं या सूसी की सी इख्जाम की तयारी करना चाहते हैं यह साथओं अधिक जानकारी कले आप लो और कल से बार वजाली क्लास को एक घंटे करने की पूरी कोशी से मेरी ठीक है चलिए तब तक लिए मस रही है खुश रही है मुस्कुराते रही है जैहिंच जैभारत यह भान इसर कोश्चन देख क्यों नहीं रहे चलो मैं देख लूँगा आप आफ्लाइन कमेंट कर देना व अटो मैं देख बेख लिए